बस साथ रख जो शुद है शोट प्रस सिल्वर पांप मसाला सबकी जुबापर हिजबुल्ला इन दिनों यहना पूरी दुनिया में चर्चा में है वज़ा है इसराइल के साथ नई जंग इसराइल के टैंक इस समय लिबनान के बार्डर पर आग बरसा रहे हैं जिसका हिजबुल्ला भी जमकर सामना करता हुआ दिखाई दे रहा है वैसे तो इसराइल और हिजबुल्ला के दुस्मनी करीब 42 साल पुरानी है मगर नई जंग की सुरुआत 7 अक्टूबर 2013 को हमास के हमले के बाद से हुई 11 महिने तक इजबुल्ला के बीच हलकी भुलकी जड़पे होती रही मगर अब इजबुल्ला ने पूरी ताकत से इस चरमपंथी गुट के खिलाफ मुर्चा खोल दिया है इजबुल्ला को खुद पता है कि इजबुल्ला हमास नहीं है उससे लड़ना इतना भी आसान नहीं है क्योंकि हिजबुल्ला हमास से कई गुना ज़्यादा ताकतवर है इस संगठन की ताकत को इजरैल की खुफे अजंसी मुसाद भी बड़ा खत्रा मानती है हिजबुल्ला के बारे में कहा जाता है कि लिबनौन में उसकी हैसियत एक राज़ के अंदर राज़ जैसी है इसका मतलब ये है कि हिजबुल्ला लिबनौन में एक समानांतर सरकार है इसकी ताकत दुनिया के कई देशों की सेनाओं की तुलना में अधिक है यह संगठन दुनिया की सबसे बड़ी गेर सरकारी सेना है हिजबुल्ला की सबसे बड़ी ताकत उसका हवाई जखीरा है हिजबुल्ला के पास रॉकेट, मोटार और मिसाइलों का बहुत बड़ा जखीरा है इजराइल की सेना IDF का खुद मानना है के इजबुल्ला के पास दो लाग से अधिक रॉकेट, मोटार और मिसाइले हैं